लौहगढ़ का किला, भारत का एकमात्र अजेय दुर्ग, मिट्टी का ये किला तोपों पर भी पड़ा था भारी। तेरह युद्धों में भी नहीं भेद पाए थे इसे अंग्रेज। राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित लौहगढ़ के किले को भारत का एकमात्र अजेय दुर्ग कहा जाता है, क्योंकि मिट्टी से बने इस किले को कोई भी नहीं जीत पाया, यहाँ तक कि अंग्रेज भी नहीं, जिन्होंने इस किले पर तेरह बार अपनी तोपों के साथ आक्रमण किया था। राजस्थान को मरुस्थलों का राजा कहा जाता है। यहाँ अनेक ऐसे स्थान हैं जो पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। इन्हीं में से एक है लौहगढ़ का किला। इस किले का निर्माण 18वीं शताब्दी के आरंभ में जाट शासक महाराजा सूरजमल ने करवाया था। महाराजा सूरजमल ने ही भरतपुर रियासत बसाई थी। उन्होंने एक ऐसे किले की कल्पना की जो बेहद मजबूत हो और कम पैसे में तैयार हो जाए। उस समय तोपों और बारूद का प्रचलन अत्यधिक था, इसलिए किले को बनाने में एक विशेष युक्ति का प्रयोग किया गया, जिससे कि बारूद के गोले भी दीवार पर बेअसर रहे। ये राजस्थान के अन्य किलों के जितना विशाल नहीं है, लेकिन फिर भी इस किले को अजेय माना जाता है। इस किले की एक और खास बात यह है कि किले के चारों ओर मिट्टी के गारे की मोटी दीवार है। निर्माण के समय पहले किले की चौड़ी मजबूत पत्थर की ऊंची दीवार बनाई गई थी। इन पर तोपों के गोलों का असर नहीं हो सके, इसीलिए इन दीवारों के चारों ओर सैकड़ों फुट चौड़ी कच्ची मिट्टी की दीवार बनाई गई और नीचे गहरी और चौड़ी खाई बनाकर उसमें पानी भरा गया। ऐसे में पानी को पार कर सपाट दीवार पर चढ़ना तो मुश्किल ही नहीं, असंभव था। यही वजह है कि इस किले पर आक्रमण करना सहज नहीं था, क्योंकि तोप से निकले हुए गोले गारे की दीवार में फंस जाते थे और उनकी आग शांत हो जाती थी। ऐसे असंख्य गोले दागने के बावजूद इस किले की पत्थर की दीवार ज्यों की त्यों सुरक्षित बनी रही। इसलिए दुश्मन इस किले के अंदर कभी प्रवेश नहीं कर सके। राजस्थान का इतिहास लिखने वाले अंग्रेज इतिहासकार जेम्स टॉड के अनुसार इस किले की सबसे बड़ी खासियत है कि इसकी दीवारें जो मिट्टी से बनी हुई हैं, इसके बावजूद इस किले को फतेह करना लोहे के चने चबाने से कम नहीं है। इस फौलादी किले को राजस्थान का पूर्व सिंह द्वार भी कहा जाता है। यहाँ जाट राजाओं की हुकूमत थी जो अपनी दृढ़ता के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने इस किले को सुरक्षा प्रदान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दूसरी तरफ अंग्रेजों ने इस किले को अपने साम्राज्य में लेने के लिए तेरह बार हमले किए। अंग्रेजी सेना तोप से गोले उगलती जा रही थी, वो गोले भरतपुर की मिट्टी के उस किले के पेट में समाते जा रहे थे। तेरह आक्रमणों में एक बार भी वो इस किले को भेद न सके। ऐसा कहा जाता है अंग्रेजों की सेना बार-बार हारने से हताश हो गई तो वहां से भाग गई।
एक ये भी कहावत है कि भरतपुर के जाटों की वीरता के आगे अंग्रेजों की एक न चली थी। अगर आपको हमारा video पसंद आया है तो आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।